हेलो स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे isotonic solutions के बारे में। isotonic solution को समझने के लिए हम स्टार्ट करेंगे कि सबसे पहले सॉल्यूशन क्या होता है और इसी सॉल्यूशन के हम कुछ प्रकार देखेंगे, कुछ टाइप्स देखेंगे, जिसमें कि एक जो है वो isotonic solution है। isotonic solutions क्यों जरूरी हैं इसके बारे में भी हम देखेंगे, और isotonic solution जो आइसो, हाइपर और हाइपोटोनिक होते हैं उनका हम यूज कैसे करते हैं और हमें कब करना चाहिए उसके बारे में भी हम समझेंगे। तो इस पूरे वीडियो में हम isotonic solution का इंट्रोडक्शन कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम चालू करते हैं सॉल्यूशन से कि सॉल्यूशंस क्या होते हैं और उससे जुड़े हुए कुछ बेसिक। तो सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन एक होमोजीनियस मिक्सचर है, मतलब जिसमें सब चीजें हमको एक जैसी दिखेगी घुल जाने के बाद, जिसमें हम एक या एक से ज्यादा सॉल्यूट्स को डिसॉल्व करते हैं सॉल्वेंट के अंदर। तो किसी सॉल्वेंट के अंदर जब हम किसी एक या एक से ज्यादा सॉल्यूट को डिसॉल्व करते हैं, घोलते हैं, और उससे जब हमें एक होमोजेनियस मिक्सचर मिलता है तो उसे हम सॉल्यूशन कहते हैं। सॉल्यूशन के दो पार्ट हैं, सॉल्वेंट और सॉल्यूट। तो सॉल्वेंट क्या है? एक वो सब्सटेंस जिसमें कि हम सॉल्यूट को डिसॉल्व करते हैं और एक होमोजेनियस मिक्सचर बनाते हैं। तो सॉल्वेंट कौन सी चीज है? जो कि ज्यादा क्वांटिटी में होगी और जिसमें हम सॉल्यूट को डिसॉल्व करके एक होमोजेनियस मिक्सचर बनाएंगे। सॉल्यूट क्या है? वो सब्सटेंस है जिसे हम सॉल्वेंट में डिसॉल्व करते हैं। ठीक है, जब हम सॉल्वेंट में इस सॉल्यूट को डालेंगे और जब उसका होमोजेनियस मिक्सचर बनाएंगे तभी हमको सॉल्यूशन बनेगा। ठीक है, तो सीधा सिंपल सा यह है कि सॉल्यूशन जो है वो सॉल्यूट और सॉल्वेंट से मिलके बनने वाला एक मिक्सचर है। जैसे कि हम यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं कि अगर हमको सॉल्ट का सॉल्यूशन बनाना है पानी में, तो सॉल्ट जो है वो सॉल्यूट होगा और वाटर जो है वो सॉल्वेंट होगा। तो हम जब सॉल्-, सॉल्यूट को सॉल्वेंट में डिसॉल्व करेंगे तो ये दोनों जब एक होमोजेनियस मिक्सचर बना लेंगे तो उसे हम फिर क्या बोलेंगे? सॉल्यूशन बोलेंगे।
ये हम क्यों पढ़ रहे हैं? वो इसलिए क्योंकि जब हम आइसोटोनिसिटी समझते हैं तो ये सॉल्यूट और सॉल्वेंट जो है वो एक बहुत जरूरी पैरामीटर हो जाता है। तो इसलिए हमको सबसे पहले ये दोनों चीजों के बेसिक पता होना चाहिए और इन दोनों के concentration, सॉल्यूट का concentration सॉल्वेंट में से हम अलग-अलग तरह के सॉल्यूशंस बनाएंगे, जिसमें से कि एक जो है वो isotonic solution है। इसलिए हमको ये बेसिक क्लियर होना पहले जरूरी है। जब हम आइसोटोनिसिटी या उससे जुड़े हुई टर्मिनोलॉजी के बारे में पढ़ते हैं तो हमको दो और पैरामीटर्स के बेसिक को समझना होता है, और वो है ऑस्मोसिस और डिफ्यूजन। ऑस्मोसिस क्या है? ऑस्मोसिस जो है वो मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट है। अब सॉल्यूशन में से मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट है जो कि एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू होता है। ठीक है, तो एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होगी कुछ इस तरीके से, और सॉल्वेंट जो है वो उसके आर पार निकल के जाएगा, सॉल्यूट नहीं जाएगा। ठीक है, तो ऑस्मोसिस में मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट होता है, इस चीज का बात का ध्यान रखना है। डिफ्यूजन में मूवमेंट ऑफ द सॉल्यूट्स होते हैं अलग-अलग तरह के। तो इसका मतलब ये कि जो सॉल्वेंट है, अब यहाँ पे पानी सॉल्वेंट है, always flow from lower solute concentration, मतलब जहां पे पानी ज्यादा होगा वहां से पानी कम पानी जहां पे होगा उस तरफ जाएगा। तो हम इधर एक एग्जांपल में देख लेते हैं कि इस पूरे, तो ये जहां पे सॉल्यूट का concentration लो है और जहां सॉल्यूट का concentration हाई है, तो यहाँ पे सॉल्यूट का concentration हाई है और यहाँ पे सॉल्यूट का concentration कम है। तो पानी का मूवमेंट किधर है? अब ये इसका उल्टा भी बोल सकते हैं हम, यहाँ पे सॉल्वेंट ज्यादा है और सॉल्यूट कम है, यहाँ पे सॉल्यूट ज्यादा है और सॉल्वेंट कम है। तो वो ऑस्मोसिस में क्या होगा, सॉल्यूट किधर से किधर जाएगा, इधर से। Low concentration of the solute concentration से higher concentration of the solute की तरफ। ठीक है, सिंपल सी बात है इसमें। और इस प्रोसेस में होने के लिए जो प्रेशर रिस्पॉन्सिबल होता है उसे हम osmotic pressure बोलते हैं। तो आइसोटोनिसिटी में यही osmotic pressure जो है वो इन्वॉल्व होता है। isotonic solution में या आइसोटोनिसिटी में यही osmotic pressure इन्वॉल्व होता है। ये क्यों जरूरी होता है और हम isotonic solutions को कहां और कैसे यूज करते हैं उसके बारे में भी हम देखेंगे इन फार्मास्यूटिकल फील्ड और इन मेडिकल फील्ड।
तो हम आगे बढ़ते हैं। इससे जुड़ा हुआ जो जस्ट अपोजिट जो टर्मोलॉजी है, तो मैंने आपको जैसे बताया था, तो ऑस्मोसिस में हमको ये ध्यान रखना है मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है, और osmotic pressure जो कि इस प्रोसेस को करने के लिए जो फोर्स रिस्पॉन्सिबल है वो, वो क्या कहलाता है, osmotic pressure, ठीक है। इससे फिर एक और जुड़ी हुई चीज है वो है डिफ्यूजन। अब ऑस्मोसिस में मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट होता है, डिफ्यूजन में मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स या सॉल्यूट होता है। और ये कहां से होगा? ये हायर concentration से लोअर concentration की तरफ होगा। मतलब डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस ऑलमोस्ट अगर हम सॉल्यूट के केस में बोलें तो अपोजिट इन नेचर होते हैं। सॉल्यूट में डिफ्यूजन में क्या हो रहा है, जहां पे सॉल्यूट ज्यादा है उधर से सॉल्यूट किस तरफ जाएंगे, कम की तरफ जाएंगे। ऑस्मोसिस में क्या होगा, पानी जिस तरफ ज्यादा है, मतलब इस तरफ पानी ज्यादा है तो सॉल्यूट कंसंट्रेशन, तो पानी का जो है वो मूवमेंट इधर से होगा, लेकिन एक मेम्ब्रेन के थ्रू, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू ये मूवमेंट होता है। डिफ्यूजन में ऐसा कोई मेम्ब्रेन रिस्पॉन्स नहीं होता है। तो इन दोनों में हमको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट है ये हमको याद रखना है ऑस्मोसिस से, ठीक है, क्योंकि ऑस्मोसिस से ही हम इस चीज को डिटरमाइन करेंगे कि किस सॉल्यूशन को हम isotonic बोलते हैं और किसको hypertonic और किसको hypotonic, ठीक है, मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट से ये ध्यान रखना है। तो हम आगे आ जाते हैं। अब ऑस्मोसिस से जुड़ी हुई एक और चीज है वो है ऑस्मोलरिटी। ऑस्मोलरिटी का मतलब क्या होता है? The total number of solute particles in a solvent, in a particular volume of solvent. तो यहाँ पे हमने एक लीटर में लिया तो वो, वो कहलाएगा, ठीक है। तो टोटल सॉल्यूट concentration कितना होना चाहिए? तो ऑस्मोलरिटी को हम मिली ऑस्मो पर लीटर में एक्सप्रेस करते हैं, मतलब एक लीटर में कितना ऑस्मोलरिटी उसकी आ रही है उसमें घुले हुए सॉल्यूट के कारण। तो मान लीजिए अब यहां से हमारे बॉडी पे इसका इफेक्ट हमको देखना है, तो जितनी भी ऑस्मोलरिटी है blood की वो इंक्रीज होगी। कब इंक्रीज होगी? जब डिहाइड्रेशन होगा। तो ऑस्मोलरिटी इंक्रीज क्यों हो रही है डिहाइड्रेशन पे? डिहाइड्रेशन के दौरान पानी का लॉस होता है बॉडी से, तो उस पानी का लॉस होने के कारण उसका वॉल्यूम कम हो जाता है और वॉल्यूम कम होने के कारण सॉल्यूट पार्टिकल उस पर्टिकुलर वॉल्यूम में ज्यादा हो जाएंगे। तो नंबर ऑफ सॉल्यूट concentration जो है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। हम उसमें पानी में वापस ले करेंगे तो वो फिर पानी का concentration ज्यादा होगा, सॉल्यूट का concentration कम हो जाएगा, ठीक है। तो जब डिहाइड्रेशन होता है तो ऑस्मोलरिटी बढ़ जाती है, और उल्टा गिरती कब है? जब हम ओवर हाइड्रेशन करते हैं, मतलब ज्यादा पानी लेंगे तो उसमें क्या होगा कि ऑस्मोलरिटी कम हो जाएगी। ठीक है, फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए एक बीकर है, इस बीकर में हमने कुछ सॉलिड पार्टिकल रखे हुए हैं और इसमें हमने पानी मिलाया हुआ है। क्लियर? अब पानी जब तक मान लीजिए यहाँ तक भरा हुआ है तो इसका concentration ठीक है, लेकिन पानी को अगर आप उड़ा देंगे तो सॉल्वेंट की मात्रा क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ऐसे केस में हम क्या बोलेंगे उसको, ऐसे केस में हम उसको बोलेंगे कि उसकी ऑस्मोलरिटी इंक्रीज हो गई। ठीक है, तो मान लीजिए वो उड़ के यहाँ तक हो गया तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट कम हो गया उसी सॉल्यूट concentration पे, सॉल्यूट उतना का उतना ही है, सॉल्वेंट कम हो गया, तो वो थोड़ा सा कंसंट्रेटेड हो जाएगा। तो ऐसे केस में हम उसको क्या बोलेंगे कि उसकी ऑस्मोलरिटी बढ़ गई। इसका उल्टा कि अगर मान लीजिए हम इसमें पानी उससे भी ज्यादा मिला दें, यहाँ तक पूरा भर दें बीकर को, तो वो ओवर हाइड्रेशन हो गया, तो पानी की मात्रा ज्यादा हो गई, सॉल्यूट concentration ऑटोमेटिकली डाउन हो जाएगा। तो ऐसे केस में बॉडी क्या करती है, जब उसमें डिहाइड्रेशन ओवर हाइड्रेशन होता है, तो जब उसमें डिहाइड्रेशन होता है तो बॉडी जो है वो रीएब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर हमारी किडनी से बढ़ा देती है। इसके कारण यूरिन जो है वो ज्यादा कंसंट्रेटेड हो जाती है, मतलब यूरिन में पानी कम जाने लगेगा। ठीक है, तो इस तरीके से बॉडी हमारी वर्क करती है। अब ये जो ऑस्मोलरिटी और जो हमने डिफ्यूजन या ऑस्मोसिस पढ़ा या सॉल्यूशन पढ़ा, ये सबका रोल ये है कि जब हम कोई भी फिजियोलॉजिकल सॉल्यूशन बनाते हैं जो डायरेक्टली हमारे बॉडी फ्लूइड्स में इंसर्ट किया जाता है, ठीक है, ऐसे बहुत सारे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स हैं जो कि डायरेक्टली हमारे बॉडी फ्लूइड, हमारे बॉडी फ्लूइड्स में इंसर्ट किया जाता है। जैसे इंजेक्शन लगाते हैं तो डायरेक्ट ब्लड में लगाते हैं, ठीक है, बॉटल चढ़ाई जाती है, जब आईवी इन्फ्यूजन लगाया जाता है तो भी वो डायरेक्ट ब्लड में करा जाता है। तो या जो भी हम आंखों में जो भी सॉल्यूशन डालते हैं, ठीक है, आई ड्रॉप्स हो गया, जो भी हो गया, ये सभी हमारे डायरेक्ट बॉडी फ्लूइड्स के कांटेक्ट में आते हैं। तो ऐसे जितने भी सॉल्यूशन जो कि हमारे डायरेक्ट बॉडी फिजियोलॉजिकल फ्लूइड्स के कांटेक्ट में डायरेक्ट आते हैं, उनमें हमको इस ऑस्मोलरिटी और ये आइसोटोनिसिटी को मेंटेन करना बहुत जरूरी होता है। वो क्यों होता है उससे हम ये समझेंगे कि अगर वो नहीं करेंगे तो क्या होगा। तो on the basis of this osmolarity and the osmosis there are the three types of the solutions. ठीक है, first one is the isotonic solution, another one is the hypotonic and third one is the hypertonic solution. तो टोनिसिटी क्या होती है? The measure of the osmotic pressure of two solution separated by the semi permeable membrane. ठीक है, मतलब हमने एक कंपार्टमेंट में एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगाई और इसके तरफ दोनों तरफ अलग-अलग हमने सॉल्यूशन रखे, तो इन दोनों सॉल्यूशन का और जिनमें concentration of the salt भी क्या होगा, सेम होगा। तो आइसो का मतलब क्या होता है, सेम या इक्वल, और tonic का मतलब क्या होता है, concentration. तो जिनमें सेम concentration होगा सॉल्यूट का, उनमें सेम osmotic pressure भी होगा। ठीक है, तो आइसोटोनिसिटी के लिए हमको दो चीजें जरूरी है, सेम osmotic pressure और सेम सॉल्यूट concentration होना जरूरी है, तो ही हम उसे isotonic solution बोलेंगे। ऐसे सॉल्यूशन जिनमें osmotic pressure तो सेम होता है लेकिन उनमें सॉल्यूट concentration डिफरेंट होता है, वो isotonic solution नहीं कहलाते, उनको हम आइसो ऑस्मोटिक solution बोलते हैं। ठीक है, वो हम देखेंगे बाद में। तो an isotonic solution is the one which concentration of the solute is the same both inside and the outside of the cell. तो सेल के बाहर अंदर और सेल के बाहर अगर सॉल्यूट का concentration बराबर होगा तो ना तो सेल से बाहर कोई फ्लूइड आएगा और ना सेल के अंदर कोई एक्स्ट्रा वाटर जाएगा, तो सेल जैसी थी वैसी की वैसी ही हेल्दी बनी रहेगी। और यही हम चाहते हैं कि हम इंजेक्शन लगाएं या हम कोई भी आईवी इन्फ्यूजन दें तो हमारे सेल में स्वेलिंग नहीं होना चाहिए, ना ही वो सिकुड़ जाना चाहिए। ठीक है, तो isotonic solution इसलिए हमारे लिए जरूरी है और इसलिए हम आइसोटोनिसिटी को मेंटेन करना जरूरी होता है सभी फिजियोलॉजिकल फ्लूइड जो कि डायरेक्टली हमारे बॉडी फ्लूइड्स में इंसर्ट किए जाते हैं। बायोलॉजिकल फ्लूइड्स जैसे कि blood और लैक्रिमल फ्लूइड। लैक्रिमल फ्लूइड का मतलब होता है हमारी आई कैविटी, आंख के अंदर का जो पानी है, ठीक है, या जिसको हम आंसू भी बोलते हैं। तो blood और lacrimal fluid normally have the osmotic pressure corresponding to the 0.9%, इसको ध्यान रखिएगा, 0.9% weight by volume solution of sodium chloride. इसका मतलब ये है कि हमने किसी एक सॉल्यूशन का osmotic pressure हमारे बॉडी फ्लूइड्स के osmotic pressure के बराबर का देख लिया, क्योंकि determination of the osmotic pressure is very difficult, यह बहुत डिफिकल्ट प्रोसेस होती है। तो हमने क्या किया, एक सोडियम क्लोराइड का 0.9% वेट बाय वॉल्यूम solution बनाया और उसका हमने देखा कि उसका osmotic pressure और सॉल्यूट concentration वैसा ही है जैसा कि बॉडी फ्लूइड्स का होता है या बायोलॉजिकल फ्लूइड्स का होता है, जैसे कि blood का और लैक्रिमल फ्लूइड का। लैक्रिमल फ्लूइड का मैंने बताया, इसका मतलब हमारी आई की कैविटी में, आंख के जो कैविटी होती है उसके अंदर पाया जाने वाला फ्लूइड है। तो हम जैसा जानते हैं कि 0.9% weight by volume solution of sodium chloride ठीक है, उसका सेम concentration है और सेम osmotic pressure है जैसा कि आरबीसी का होता है। तो इसका मतलब ये कि जब हम आरबीसी को 0.9% सोडियम क्लोराइड के सॉल्यूशन में डिप करेंगे तो आरबीसी में कोई भी चेंजेस नहीं होंगे, ठीक है, क्योंकि वो isotonic होगा। तो इसलिए हम 0.9% weight by volume solution of sodium chloride को isotonic solution बोलते हैं विथ blood. और इसी कारण से इसे Physiological Saline solution या Normal saline solution भी बोला जाता है। इसी कारण से नॉर्मल मतलब इसकी नॉर्मल टोनिसिटी है, जैसे कि blood की है या हमारे आरबीसी के अंदर की है, बॉडी फ्लूइड्स की है, वैसे ही हमारे इस सॉल्यूशन की टोनिसिटी है, तो ये हमें कहीं भी, भी अफेक्टेड नहीं करेगा। तो जैसा कि मैंने आपको अभी पहले बताया था कि solution having the same osmotic pressure but solute, solute concentration नहीं है सेम, तो उन्हें हम फिर आइसोऑस्मोटिक बोलते हैं, मतलब उनमें osmotic pressure सेम है, उनकी टोनिसिटी सेम नहीं है, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल जैसे कि 2% weight by volume solution of boric acid isoosmotic है 0.9% weight by volume solution of sodium chloride के, लेकिन इसका concentration सेम नहीं है, इसलिए ये isotonic नहीं होंगे, ये आइसोऑस्मोटिक होंगे। तो बोरिक एसिड और sodium chloride solution isotonic in nature नहीं है, ये आइसोऑस्मोटिक इन नेचर है। तो आइसोऑस्मोटिक मतलब जिनका सेम osmotic pressure हो, isotonic मतलब जिनका सेम osmotic pressure भी हो और साथ के साथ जिनका सॉल्यूट concentration भी सेम हो, उन्हीं को हम isotonic solution बोलते हैं। तो हम आगे देख लेते हैं कि अब और इसमें हम क्या, तो हम ये क्यों बना रहे हैं आइसोटोनिसिटी, ताकि ज, और कहाँ कहाँ यूज करते हैं हम isotonic solution को, blood में, आई में, नेजल ट्रैक्ट में और अदर बॉडी फ्लूइड्स में, ठीक है। When contact with the tissue, अगर आइसोटोनिसिटी नहीं करेंगे तो क्या होगा, मेंटेन नहीं करेंगे तो स्वेलिंग हो सकती है, कॉन्ट्रैक्शन हो सकता है और बहुत डिस्कम्फर्ट हो सकता है। और इस isotonic solution देंगे तो कोई भी स्वेलिंग नहीं होगी, कोई भी कॉन्ट्रैक्शन नहीं होगा और कोई भी डिस्कम्फर्ट नहीं होगा बॉडी फ्लूइड्स में कोई भी सॉल्यूशन देने पे। इसलिए हमको isotonic solution बनाना जरूरी होता है, और नहीं होता है तो उसे हम को मेंटेन करना होता है या उसकी आइसोटोनिसिटी हमको एडजस्ट करनी होती है। उसकी मेथड्स जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, है ना। Methods of adjustment of tonicity क्या है।
ये कुछ मार्केटेड प्रिपरेशंस हैं जो कि isotonic solution के एग्जांपल्स हैं। isotonic फ्लूइड जैसे कि एनएस होता है, इसका शॉर्टकट फॉर्म एनएस लिखते हैं, इसका मतलब होता है नॉर्मल सेलाइन। या आप देखते होंगे कि जब हॉस्पिटलाइजेशन किया जाता है तो सबसे पहले पेशेंट्स को यही चढ़ाया जाता है, ठीक है। और भी होता है डीएनएस, इसका मतलब होता है डेक्सट्रोज नॉर्मल सेलाइन है, ठीक है। एक और होता है आरएल, इसको बोलते हैं रिंजर लैक्टेट बोला जाता है, ठीक है। तो ये अलग-अलग isotonic फ्लूइड्स हैं जो कि पेशेंट्स को वाइल हॉस्पिटलाइजेशन यूज किया जाता है according to the need of the patient, patient की कंडीशन के हिसाब से, ठीक है। इनका ये एक अलग है कि ये इसका एक अलग वो डिस्कशन है कि ये कब और कहाँ कैसे यूज किए जाते हैं, ठीक है। हमको ये ध्यान रखना है कि ये वो मार्केटेड प्रिपरेशन हैं जो कि isotonic फ्लूइड्स की तरह मार्केटेड हमारे मार्केट में मिलते हैं। ये सभी isotonic solutions हैं, ठीक है। इसलिए हम इनको डायरेक्ट बॉडी फ्लूइड्स सीरीज लगा के सीधे बॉडी में हम इंसर्ट कर देते हैं। आगे बढ़ते हैं। isotonic solutions का यूज क्या है? जब ब्लड लॉस ज्यादा हो जाए, और जनरली ये किसको मेंटेन करता है? एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड को, ईसीएफ जिसको बोला जाता है। ईसीएफ को मेंटेन करने के लिए ही हम ये सब करते हैं, ठीक है। सर्जरी में यूज होता है जब डिहाइड्रेशन हो जाए और या जब बॉडी किसी एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से बहुत ज्यादा फ्लूइड लॉस हो जाए, तब हम इन isotonic solutions का यूज किया जाता है। अब हम देखते हैं इसके दो उल्टे जो isotonic नहीं होते तो वो फिर क्या हो सकते हैं, वो hypotonic हो सकते हैं या फिर Hypertonic Solution हो सकते हैं। तो हाइपो का आपका मतलब हमेशा याद रखना है, जहां पे भी हाइपो वर्ड आता है उसका मतलब होता है अंडर या कम होना, और tonic मतलब concentration. तो आइसो का तो हमने देखा ही था कि आइसो का मतलब होता है सेम और tonic मतलब concentration. तो सेम concentration होना तो वो isotonic, हाइपो मतलब कम होना। तो कम concentration होने से क्या होगा, तो हम इसको डिफाइन कैसे करेंगे, a hypotonic solution is one in which the concentration of solute is greater inside the cell than outside of the cell, ठीक है। तो आपको सिंपल ऐसा याद रखना है कि hypotonic solution में सॉल्यूट कंटेंट कम होगा और वाटर का कंटेंट ज्यादा होगा। तो मान लीजिए ये एक हमारी नॉर्मल ब्लड सॉल्यूट, जो ब्लड में जो सॉल्यूट मेनली होता है, जो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोलाइट प्रेजेंट होता है या आयन जो प्रेजेंट होता है वो होता है सोडियम। तो सोडियम का नॉर्मल लेवल कितना है, 135 टू 145 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर, ठीक है। तो हाइपोनेट्रीमिया या hypotonic हो जाना बॉडी फ्लूइड्स का या ब्लड का, वो कब होता है, जब सोडियम का लेवल इस 135 से नीचे चला जाएगा। 135 से नीचे जाएगा तो सॉल्यूट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा और वाटर कंटेंट ब्लड में बढ़ जाएगा। तो ऐसे सॉल्यूशन फिर ऐसे बॉडी फ्लूइड्स को हम क्या बोलेंगे? Hypotonic Solution बोलेंगे। अब होगा क्या इसके अलावा और किन क्या क्या हो, किन किन कारण हो सकते हैं Hypotonic Solution होने के? हमारे blood का हाइपोटोनिक कब हो जाता है? हार्ट डिसीज में हो जाता है, किडनी फेल्यूर में हो जाता है, ठीक है। आप बहुत ज्यादा पानी पी लें तो वाटर कंटेंट ज्यादा हो जाएगा, सॉल्यूट उतना का उतना ही रहेगा। वो मैंने आपको बीकर का एग्जाम्पल बताया था, ठीक है। पानी उड़ा देंगे तो उसका concentration कम हो जाएगा, उसमें बहुत ज्यादा जरूरत से ज्यादा पानी भर देंगे तो concentration डाइल्यूट हो जाएगा, पानी ज्यादा हो जाएगा, सॉल्यूट कम हो जाएगा, ठीक है। जब हम सॉल्ट इंटेक जो है वो कम कर दें, ठीक है, सोडियम इंटेक कम करेंगे तो सोडियम का concentration कम हो जाएगा, मतलब सॉल्यूट का concentration कम हो जाएगा, तो वो हाइपोटोनिक इन नेचर हो जाएगा। इससे होगा क्या? होगा ये कि ऑस्मोसिस के कारण, अब यहाँ पे ऑस्मोसिस आ जाएगा, यहाँ पे concentration क्या है, कम है, यहाँ पे concentration सेल के अंदर ज्यादा है और सेल के बाहर कम है, तो पानी क्या होगा, ऑस्मोसिस में कहाँ से जाता है, कम सॉल्यूट concentration से ज्यादा सॉल्यूट का, तो पानी सेल के अंदर जाने लग जाएगा, सेल के अंदर जाने लग जाएगा तो सेल स्वेल अप हो जाएँगी और इस तरीके से रप्चर भी हो सकती है आरबीसी सेल्स। तो इसलिए हमको, तो हमको ये ध्यान रखना है कि अगर आरबीसी में आपका बाहर का पानी में सॉल्यूट कम होगा तो सॉल्यूट कम होगा, है ना, मतलब concentration कम होगा, तो पानी जो है वो अंदर जाने लग जाएगा सेल के। क्यों? क्योंकि ऑस्मोसिस के कारण। और ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन की तरह वर्क करेगी। तो ऑस्मोसिस में हमने यही पढ़ा था कि मूवमेंट ऑफ द सॉल्वेंट होता है through the semi permeable membrane from the lower concentration to the higher concentration of solute. तो यहाँ पे लोअर है concentration, जब यहाँ पे सॉल्यूट कंटेंट कम हो गया और ये तो और सेल के अंदर ज्यादा हो जाएगा, तो पानी blood से आरबीसी के अंदर जाने लग जाएगा और आरबीसी क्या हो जाएँगी, स्वेल अप हो जाएँगी और बस्ट आउट हो जाएँगी, ठीक है। तो ये हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल है। ऐसा कब हो सकता है हाइपोटोनिक हमारा blood, उसके कुछ कारण है, तो इसको हमको मेंटेन करना होता है ऐसी डिसीज में। और देख लेते हैं हम इसके साइन और सिम्टम्स क्या होंगे। क्या जैसे हम जानते हैं कि आरबीसी क्या हो जाएगी, स्वेल हो जाएगी क्योंकि पानी अंदर जाएगा, तो इसके कारण रप्चर ऑफ द आरबीसी हो जाएगा और वो हीमोग्लोबिन को रिलीज कर देगा आरबीसी। तो आरबीसी के इस रप्चरिंग को हम क्या बोलते हैं, हीमोलाइसिस। क्या बोलते हैं, हीमोलाइसिस। और क्या साइन सिम्टम्स है, वोमिटिंग होगी, नोजिया आएगा, ठीक है, इडिमा, हेडेक, कंफ्यूजन प्रोड्यूस होगा हमारे, लॉस ऑफ एनर्जी होगी, ड्राउजीनेस, फेटिग हो आएगा, मसल क्रैम्पिंग होगी, ठीक है, स्पाज्म होगा, वीकनेस आ जाएगी मसल्स में, सीजर्स होंगे और कोमा भी कॉज हो सकता है जब आरबीसी रप्चरेशन या हीमोलाइसिस ज्यादा हो जाएगा तब, ठीक है।
इसका यूज कहाँ करते हैं Hypotonic Solution का? इनका यूज भी तो होता होगा, ठीक है। ये कब करते हैं? When the cell is dehydrated, जब सेल बहुत ज्यादा ड्राई हो जाए तो पानी अंदर भेजना है हमको सेल के अंदर, तो हम फिर Hypotonic Solution का यूज करेंगे, ठीक है। इसके अलावा ऐसे पेशेंट्स जिनमें कि डायबिटिक कीटोएसिडोसिस होता है उनमें भी हम Hypotonic Solution का यूज करते हैं। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट जो है हाइपरटोनिक। अब ये इसका उल्टा है, हाइपो का मतलब था कम, तो हाइपर का मतलब क्या हो जाएगा, ज्यादा। tonic का मतलब concentration ऑफ सॉल्यूट। तो इसमें क्या होता है, सॉल्यूट ज्यादा होता है और सॉल्वेंट कम होता है। हम यहाँ पे पानी ही सॉल्वेंट की तरह मान रहे हैं। अब इसमें क्या होगा, सेल के बाहर concentration सॉल्यूट का कम है और सेल के अंदर अब क्या हो जाएगा, सॉरी उल्टा बोल दिया हूं मैं, सेल के अंदर concentration कम होगा और सेल के बाहर concentration ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा सॉल्यूट ज्यादा है। तो कन-, तो ऑस्मोसिस के कारण क्या होगा कि सेल से पानी बाहर आने लगेगा। अभी इससे पहले हाइपो में क्या हो रहा था, concentration सॉल्यूट का बाहर कम था और अंदर ज्यादा हो रहा था, तो अंदर बाहर से अंदर की तरफ जा रहा था, तो सेल स्वेल अप हो रही थी, ठीक है। इसका उल्टा भी यहाँ पे हो जाएगा कि अंदर सेल के अंदर का पानी, मतलब आरबीसी का पानी या जो उसके अंदर का फ्लूइड है वो क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। इसके कारण जो है ये क्या हो जाएंगी, श्रिंक हो जाएंगी। तो यही हमको ध्यान रखना है कि आइसोटोनिक्स में कोई भी श्रिंकिंग, कोई भी स्वेलिंग नहीं होती है, हाइपोटोनिक में स्वेलिंग होती है और हाइपरटोनिक में श्रिंकेज होता है आरबीसी का, ठीक है। इसके कॉज क्या-क्या हो सकते हैं, ऐसा ब्लड में कब हो सकता है, जब सीवियर डायरिया हो, फीवर हो, certain medications, poorly control diabetes हो, स्किन बर्न हो जाए, किडनी डिसीज। इसके रिजल्ट क्या होगा कि वाटर ट्रांसपोर्ट फ्रॉम आउटसाइड, ठीक है, transport outside from the cell, तो सेल से पानी क्या होने लग जाएगा, बाहर आने लग जाएगा। इसके कारण वाटर लूज होगा और वो क्या हो जाएगी, श्रिंक हो जाएगी, ठीक है। इस कारण आरबीसी श्रिंकेज होगी और एक रिंकल शेप बनाएगी। इस श्रिंकेज ऑफ आरबीसी को ही हम क्या बोलते हैं, प्लाज्मोलाइसिस। और वहां पर रप्चर ऑफ आरबीसी को हम क्या बोल रहे थे, हीमोलाइसिस। हाइपोटोनिक में हम क्या बोल रहे थे, हीमोलाइसिस, जब वो रप्चर हो जा रही थी स्वेल होने के कारण। हाइपरटोनिक में जब वो श्रिंक हो जा रही तो हम उसे प्लाज्मोलाइसिस बोलते हैं।
इसके साइन और सिम्टम्स क्या है हाइपरटोनिक में? Decrease urine output, thirst dry, fluid retention बढ़ जाएगा बॉडी में, मसल ट्विचिंग और स्पाज्म होगा, सीजर कोमा ये हम उसमें भी देख सक देखें, और ब्रेन डिसफंक्शनिंग भी इसमें हो सकती है। अब इसका हम एक यहाँ पे ये समरी है तीनों का, तो यहाँ पे हम इसको समझ लेते हैं समरी से कि अगर isotonic solution होगा मतलब 0.9% weight by volume solution of sodium chloride है, तो सॉल्यूट का concentration बाहर और अंदर बराबर होगा और इक्विलिब्रियम में होगा, इसलिए कोई भी सॉल्यूशन इधर से उधर नहीं जाएगा। हाइपो में क्या हो जाएगा, सॉल्यूट का concentration कम हो जाएगा बाहर, ठीक है, और अंदर ज्यादा हो जाएगा, तो कम से ज्यादा की तरफ वाटर का मूवमेंट होगा जिसके कारण स्वेलिंग हो जाएगी। हाइपरटोनिक में सॉल्यूट concentration बाहर ज्यादा हो जाएगा, बाहर का ज्यादा हो जाएगा और अंदर का कम हो जाएगा, तो इसके कारण श्रिंकेज ऑफ आरबीसी हो जाएगा। तो यहाँ हमने ये अपन ने से समझ सकते हैं, ठीक है। isotonic में दोनों बराबर रहेंगे, हाइपरटोनिक में पानी पूरा बाहर आ जाएगा तो श्रिंक हो जाएगा, और हाइपोटोनिक में पानी जो है वो सेल के अंदर जाएगा तो वो स्वेल अप हो जाएंगे। तो ये पूरा बेसिक है हाइपर isotonic solution से रिलेटेड टर्मोलॉजीज, हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक, आइसोस्मोटिक और आइसोटोनिसिटी क्या होती है। अब यही चीज हम नेक्स्ट उस वीडियो में देखेंगे कि इनको मेंटेन कैसे किया जाता है, कैसे बनाया जाता है, isotonic solution को कैसे बनाया जा सकता है, ठीक है। हम कैसे किसी सॉल्यूशन की टोनिसिटी मेंटेन कर सकते हैं जो कि 0.9% weight by volume solution of sodium chloride के बराबर हो। अगर इसके बराबर हमने हमारी आइसोटोनिसिटी कर ली, मतलब बॉडी फ्लूइड के बराबर हमने कर ली, तो इसका concentration याद रखना है। इस पे बेस्ड बहुत सारी मेथड्स हैं, वो मेथड्स हम देखेंगे जो methods of adjustment of tonicity के अंतर्गत हम पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।